Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुप्रीम कोर्ट के एक बहुत ही अहम फैसले के बारे में। सवाल ये उठाता है कि क्या कोई वकील जिसके ऊपर कोई क्रिमिनल केस चल रहा हो, अगर वो ये जानकारी को छुपा लेता है तो क्या उसके लाइसेंस को रद्द किया जा सकता है? तो जानेंगे सब कुछ आज की इस वीडियो में। वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के सामने एक ऐसा मामला आया जहां पर मद्रास हाई कोर्ट ने एक फैसला सुनाया था जिसमें कि एक वकील के लाइसेंस को रद्द किया गया था और उसके लाइसेंस को इस आधार पर रद्द किया गया था कि उस वकील के ऊपर एक आपराधिक मामला पेंडिंग था और बार काउंसिल ऑफ इंडिया में एनरोलमेंट कराते वक्त उस वकील ने इस जानकारी को छुपा लिया था। बाद में पता चलने पर बीसीआई ने उसके इस लाइसेंस को रद्द कर दिया और मद्रास हाई कोर्ट ने भी बीसीआई के इसी फैसले को बरकरार रखा था। फिर ये मामला पहुंचता है सुप्रीम कोर्ट, जहां पर मद्रास हाई कोर्ट के इसी फैसले को चुनौती दी गई थी, जहां पर इस मामले की सुनवाई जस्टिस एम आर शाह और जस्टिस बी वी नागरत्ना की बेंच कर रही थी। बेंच ने फैसला सुनाया कि वकील ने उसके खिलाफ जो आपराधिक मुकदमा चल रहा था उससे रिलेटेड जो भी फैक्ट थे उनको छुपा लिया था, इसलिए याचिकाकर्ता को एडवोकेट एक्ट के सेक्शन 26 क्लॉज 1 के तहत बार काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा हटाया जाना चाहिए। कोर्ट ने यह भी कहा कि याचिकाकर्ता ने यह भी खुलासा नहीं किया कि वो सीए फर्म में एक स्लीपिंग पार्टनर भी है। किसी भी तरह की जानकारी को बार काउंसिल के सामने छुपाना एक गंभीर मुद्दा है, इसलिए एडवोकेट के एनरोलमेंट को रद्द करने का बीसीआई का आदेश बिल्कुल सही है। तो इस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने भी मद्रास हाई कोर्ट के और बार काउंसिल के फैसले को ही सही माना कि एनरोलमेंट के समय अगर किसी एडवोकेट पर कोई आपराधिक मुकदमा पेंडिंग है तो उसका एनरोलमेंट नहीं किया जाएगा। होप फ्रेंड कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो की पीडीएफ कॉपी का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।